स्वागत है आपका ब्रेक के बाद और अब बात करेंगे कि राहुल गांधी के बयानों से किनारा आखिर कांग्रेस क्यों कर रही है। अपने विदेश यात्राओं में राहुल गांधी बीजेपी, स्वयंसेवक संघ और हिंदू धर्म को लेकर बयानों से चर्चा में रहते हैं, लेकिन इस बार वे जाति और आरक्षण को भी लेकर आए हैं अपने बयानों में। क्या आरक्षण कभी खत्म हो सकता है? इस सवाल के जवाब में राहुल गांधी ने कहा था, हां हो सकता है, लेकिन परिस्थिति अभी नहीं है। बीजेपी सहित अन्य राजनीतिक दलों ने इसका विरोध किया है कि कांग्रेस के मन में आरक्षण को खत्म करने का कोई की कोई स्कीम जरूर है। हालांकि कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी इस पर सफाई दे रहे हैं कि उनका मकसद ये नहीं था। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि मन में पड़े विचार और सोच किसी न किसी माध्यम से बाहर आ ही जाते हैं। अमित शाह ने कहा कि जब तक बीजेपी है आरक्षण को कोई छू भी नहीं सकता, देश की एकता के साथ कोई खिलवाड़ नहीं कर सकता। अमित शाह ने कहा कि देश विरोधी ताकतों के साथ खड़े होना राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी की आदत सी बन गई है। आरक्षण पर राहुल गांधी की सफाई पर बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने कहा है कि राहुल गांधी कह रहे हैं कि वे आरक्षण के विरोधी नहीं हैं, जो कि पूरी तरह से गुमराह करने वाला बयान है। दस साल तक कांग्रेस पार्टी ने समाजवादी पार्टी के साथ मिलकर एससी एसटी प्रमोशन वाला विधेयक को रोक के रखा और इसको पास नहीं होने दिया। ओवरसीज कांग्रेस के अध्यक्ष सैम पित्रोदा राहुल गांधी के तीन दिवसीय दौरे को लेकर खूब प्रचार प्रसार उन्होंने किया, लेकिन ये दौरा विवादों में घिरता हुआ नजर आया। लोकसभा में प्रतिपक्ष के नेता राहुल गांधी की भारत विरोधी सांसद इल्हान उमर से मुलाकात को लेकर विवाद काफी बढ़ गया है। इल्हान उमर भारत विरोधी बयानों और कृत्य के लिए जानी जाती हैं। पाकिस्तान का खुलकर समर्थन करने वाली इल्हान उमर ने से राहुल गांधी की मुलाकात को लेकर देश में तीखी प्रतिक्रिया सामने आ रही है। इल्हान उमर भारत वंशियों के खिलाफ अक्सर बयान देती रही हैं। भारतीयों के स्थायी निवास ग्रीन कार्ड की अवधि को कम करने की इल्हान ने वकालत की थी। पाकिस्तान खालिस्तानी आतंकवादियों के समर्थन में भी इल्हान उमर ने बयान दिए हैं। हर पब्लिक मीटिंग में राहुल गांधी का भारत विरोधी बयान और विचार लोगों में जागरूकता लाने से ज्यादा भ्रम फैलाने वाला है। बीजेपी आरएसएस पर तल्ख टिप्पणियां राहुल गांधी की छवि की यूएसपी हो सकती हैं, लेकिन भारतीय समाज को लेकर उनका बयान घातक हो सकता है। राहुल गांधी ने कहा कि लड़ाई इस बात को लेकर है कि क्या एक सिख को भारत में पगड़ी पहनने की इजाजत दी जाएगी या नहीं, क्या सिख समुदाय गुरुद्वारे जा सकेंगे या नहीं। उनकी बातों का समर्थन करते हुए अमेरिका में स्थित सिख फॉर जस्टिस ने जोर देकर कहा है कि हमारी लड़ाई भी इसी बात को लेकर है। क्या राहुल गांधी विदेशी खालिस्तानी अलगाववाद, विदेशों में खालिस्तानी अलगाववाद के धुर विरोधियों के साथ मिलकर देश को शर्मसार नहीं कर रहे हैं? ये एक बड़ा सवाल है और इस पर हर देशवासी निश्चित तौर पर सोच रहा है। तो वर्जीनिया में राहुल गांधी ने भारतीय समुदाय से बात करते हुए क्या कुछ कहा, ये ये आइए आपको सुनाते हैं कि सिख को पगड़ी पहनने की इजाजत दी जाएगी कि नहीं, ये ये जो बयान है आइए आपको सुनवाते हैं।
See, first of all, you have to understand what the fight is about. Fight is not about politics. That is superficial. What is your name? Brother, yeah, with the turban. What is your name? Balinder Singh. The fight is about whether he, as a Sikh, is going to be allowed to wear his turban in India. Or he as a Sikh is going to be allowed to wear a kada in India. Or he as a Sikh is going to be able to go to a Gurdwara. That's what the fight is about. And not just for him, for all religions.
और बीजेपी के वरिष्ठ प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी ने आज कहा कि राहुल गांधी पहले नेता प्रतिपक्ष हैं जो विदेशों में जाकर भारत की छवि को खराब करना चाहते हैं।
भारत के इतिहास के पहले नेता प्रतिपक्ष बने हैं जिन्होंने किसी घोषित भारत विरोधी सांसद के साथ मुलाकात करके अपने मधुर मनोभावों की अभिव्यक्ति की है।
हाँ,
राहुल गांधी जी भारत के इतिहास के पहले नेता प्रतिपक्ष बन चुके हैं जिनका नाम एक समय पर पाकिस्तान ने संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत विरोधी अपने वक्तव्य में प्रयोग किया था।
और शहजाद पूनावाला ने क्या कुछ कहा है, आइए उनको भी सुन लेते हैं।
सिख विरोधी, आरक्षण विरोधी बयान देने के बाद और भारत की संस्थाओं पर विदेशी धरती पर सवाल उठाने के बाद अब राहुल गांधी और कांग्रेस का हाथ भारत विरोधी तत्वों के साथ, और ये कोई पहली बार नहीं है कि एक पार्टी के विरोध में उतरते उतरते देश विरोधी ताकतों से ही मिल जाना। इल्हान उमर कौन है जिससे राहुल गांधी मिले? इसने भारत के खिलाफ यूएस कांग्रेस में रेजोल्यूशन लाने का काम किया, भारत की सॉवरेनिटी को वायलेट करते हुए पीओके विजिट किया, और वो भी पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड ट्रिप पर। इमरान खान से मिलकर भारत में इस्लामोफोबिया के ऊपर चर्चा की। भारत ने जब 370 को ख़त्म किया तब उसके खिलाफ बोलकर भारत के जम्मू कश्मीर के पोजीशन के खिलाफ पाकिस्तान के जम्मू कश्मीर के पोजीशन को इंडोर्स करने का काम और लगातार हिंदुओं के खिलाफ नफरत फैलाने का काम इल्हान उमर करती है। आज सवाल ये है कि ऐसी क्या मजबूरी है राहुल गांधी आपकी, ऐसी क्या सत्ता की लोलुपता लालच है कि आप देश विरोधी ऐसी ताकतों से पहले भी मिले हैं और आज भी मिलते जा रहे हैं।